अगले कुछ ही मिनटों में आपको पता लग जाएगा कि कैसे hackers आपकी वेबसाइट से आपकी सोशल मीडिया हैंडल्स को कैसे टेक ओवर कर लेते हैं। ब्रोकन लिंक हाईजैक, देखा जाए तो काफ़ी क्रिटिकल वल्नरेबिलिटीज नहीं मानते इसे, बट अगर आपकी वेबसाइट पर ये वल्नरेबिलिटीज मौजूद है तो आपकी वेबसाइट आपके नाम या फिर आपकी रेपुटेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा डेंजर हो सकती है। hackers आपकी वेबसाइट के एडमिन अकाउंट को बिना लॉगिन करे आपकी वेबसाइट पर कोई भी चीज़ एडिट करे या फिर आपके सोशल मीडिया को बिना एक्सेस करे आपकी वेबसाइट से आपकी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक को चेंज कर सकते हैं। कितनी ज़्यादा डेंजर हो सकती है ये वल्नरेबिलिटीज, वो तो इस वीडियो के अंदर बात करने ही वाले हैं। उससे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर ब्रोकन लिंक हाईजैक होता क्या है। मान लेते हैं कि आपने एक ई कॉमर्स साइट डिजाइन कर रखी है और वहां पर आपने अपने सोशल मीडिया के हैंडल्स के लिंक भी ऐड कर रखे हैं। अब अनफॉर्चुनेटली उनमें से एक Instagram का आपका अकाउंट डिलीट हो जाता है या फिर आपकी कुछ ऐसी एक्टिविटी होती है जिसके कारण Instagram ने आपके अकाउंट को डिलीट कर दिया हो, वो चीज़ आपको पता नहीं हो तो hackers करें क्या, सेम आपके उसी यूजर नेम से एक अकाउंट क्रिएट कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि ना तो उनको वेबसाइट पर एक्सेस करने की जरूरत है, ना ही आपके Instagram को एक्सेस करने की जरूरत पड़ी। डायरेक्टली ऐड करने के बाद आपकी वेबसाइट पर वो लिंक पहले से लगा हुआ था, जिससे क्या होगा कि यूजर्स अगर आपके Instagram पर फॉलो करना चाहेंगे तो सिंपल से Instagram पर जैसे वो क्लिक करेंगे तो वो आपके Instagram पर ना जाकर hackers ने जो न्यू क्रिएट किया था अकाउंट उस पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और हो सकता है आपके यूजर्स उसे फॉलो कर ले। अब इन केसेस के अंदर hackers हो सकता है आपके यूजर्स से फ्रॉड भी करे या फिर आपके यूजर्स को वो मैनिपुलेट भी कर सकता है। अगर आपकी कोई बिजनेस की साइट है या फिर ये वल्नरेबिलिटीज हमें गवर्नमेंट की साइट पर मिलती है तो ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकती है हमारे यूजर्स के लिए और वेबसाइट की रेपुटेशन के लिए। तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और ये जो वल्नरेबिलिटीज है वो एक्चुअली में होती किस तरह से, आइए थोड़ा हम प्रैक्टिकल देखते हैं। तो इसके लिए मैं अपना ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ। मेरी इस साइट पर मैं ये वल्नरेबिलिटीज आपको करके दिखाने वाला हूँ। अब मान लेते हैं मेरी एक ई कॉमर्स साइट है जहां पर मेरे कोर्सेज पब्लिश हैं। अब यूजर्स करें क्या, मेरे इस साइट पर मुझे Instagram पर, फेसबुक पर या फिर मेरे यूट्यूब पर फॉलो करना चाहेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने आप सबके लिए यहाँ पर सोशल मीडिया के हैंडल्स भी ऐड कर रखे हैं। अब इन केसेस के अंदर मान लेते हैं कि एक यूजर है जो कि मुझे Instagram पर फॉलो करना चाहता है, तो सिंपल से वो Instagram पर क्लिक करेगा और मेरे पेज पर वो रिडायरेक्ट होने की कोशिश करेगा। बट यहाँ पर आप देख सकते हो सॉरी, यानी कि ये जो Instagram का हैंडल है वो डिलीट हो चुका है Instagram से या फिर Instagram ने इसे डिलीट कर दिया है। बस hackers को इसी चीज़ की ज़रूरत होती है। अब hackers करें क्या, वो इसी सेम यूजर नेम से एक अकाउंट रजिस्टर करेंगे। अब जैसे अकाउंट रजिस्टर करेंगे तो मेरे इस साइट पर जैसा कि यहाँ पर 404 का एरर आ रहा है, अब ये वर्किंग कंडीशन के अंदर आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। अब मान लेते हैं कि हमारे पास 404 का एरर आ रहा था, तो hackers करेंगे क्या, सेम यूजर नेम से एक और अकाउंट रजिस्टर कर देंगे या फिर अपने ही यूजर नेम को उस Instagram से रिप्लेस कर देंगे। तो मैं करता क्या हूँ, यहाँ पर आपको दिखाने के लिए मैं एडिट प्रोफाइल पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो यूजर नेम के अंदर हमारे पास जो हेल्प्स है इसको एस को मैं डिलीट कर देता हूँ और इसे मैं सेव कर देता हूँ।
सेव करने के बाद हम देखने वाले हैं कि जो हमारे वेबसाइट पर जो 404 का एरर आ रहा था, क्या वो फिक्स हो पा रहा है कि नहीं, या फिर या फिर यूजर्स इस हैकर्स के इस पेज पर रिडायरेक्ट हो रहे हैं कि नहीं। तो इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ और इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ हमारे पेज को। पेज को रिफ्रेश करने के बाद मैं दोबारा स्क्रॉल डाउन करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे Instagram पर, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और इसे न्यू टैब में मैं ओपन कर लेता हूँ। न्यू टैब में ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि अब अभी हमारे पास 404 का एरर आ रहा था, बट जैसे हमने यूजर नेम को रिप्लेस कर दिया, यूजर नेम को चेंज कर दिया, यहाँ पर आप देख सकते हो हम हैकर्स के Instagram पर हम रीडायरेक्ट हो चुके हैं। तो एक्चुअली में रियल लाइफ के अंदर भी इसी तरह से काम करता है। अगर आपकी वेबसाइट पर कोई भी लिंक 404 आ रहा है तो हैकर्स उसी सेम यूजर नेम से एक और अपना अकाउंट रजिस्टर कर लेते हैं। यहाँ पर आपकी वेबसाइट भी हो सकती है, आपके यूट्यूब अकाउंट भी हो सकते हैं, आपके Instagram के अकाउंट हो सकते हैं, फेसबुक पे कोई भी यहाँ पर लिंक हो सकता है। तो इस वल्नरेबिलिटीज को फिक्स करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो हर एक वीक के अंदर आपके सोशल मीडिया के हैंडल्स या फिर आपके ब्रोकन लिंक को चेक करना होता है कि कोई लिंक यहाँ पर परफेक्ट वर्क कर रहा है या फिर 404 का एरर आ रहा है। मेन काम तो यहाँ पर सोशल मीडिया के हैंडल्स पर ही होता है। अगर सोशल मीडिया के हैंडल्स आपके 404 आपको लिंक थ्रो कर रहे हैं तो आज उसे चेंज कर सकते हैं आप। आई होप कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी किस तरह से वल्नरेबिलिटीज एक्चुअली में प्रेजेंट होती है। तो कैसी वीडियो लगी मुझे नीचे comment करके जरूर बताना। इसके अलावा अगर आपका हैकिंग में इंटरेस्ट है तो वेब हैकिंग के ऊपर, एंड्रॉइड हैकिंग के ऊपर आप सबके लिए मैंने कोर्सेज डिजाइन कर रखे हैं। रियल लाइफ प्रैक्टिकली मैंने आप सबको हमारे कोर्सेज के अंदर सिखाने की कोशिश करी है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारी शॉप का लिंक होगा, क्लिक करके आप देख सकते हैं हमारे कोर्सेज की सारी इन्फॉर्मेशन हमारी शॉप पर देखने के लिए मिल जाएंगी। कोई भी सवाल है, कोई सुझाव है या फिर कोई आपके डाउट है तो हमारे WhatsApp नंबर भी वहाँ पर अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, वहाँ से क्लिक करके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे सेकंड चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी मैं आपके लिए हैकिंग के स्टेटस शॉर्ट वगैरह अपलोड करता रहता हूं। तो बस आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। चैनल पर नए आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। इसको रहे, खेलते रहे, सीखते रहे, हंसते रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and जय हिंद।